आगे बढ़ते हैं पलेरा स्टेम डॉक्टर सौरप सोनवडे ने आम लोगों से रोगी कल्यार समिती पलेरा में पैसे डोनेट करने के लिए अपील की है ताकि कोरोना महमारी में मरीजों को आक्सीजन की कमी का सामना ना करना पड़े पलेरा के वॉल्ट नंबर दो में हरेंद्र विश्वकर्मा के पुत्र आर्यन और काब्वे ने अपने गुल्लक में जमा हुई करीब 5,250 रुपए की राशी अपने माता पिता से पूछ कर तैसील कार्याला पहुँचकर तैसीलदार कमलेश सेंग कुछवाह के चौपी जब तैसीलदार ने दोनों बच्चों से पूछा कि आप पैसे क्यूँ देना चाहते हो तो बच्छों ने कहा कि वो अपनी बच्चत राशी ऑक्सीजन पलान्ट के लिए दान से पाह già तो और भी दातायों को पलेरा सामदाइक स्वास्थिकेंद्र ऑक्सीजन पलान्ट के आज आगे आने चाहिए। आज मुझे बताया हैं कि आज मदर्स डे है तो अपने हर साल दिवाली पर फोड़ दे थे अपनी गुल्लक लेकिन आज अपने मम्मी पासे पूछा तो उन्होंने बोला आज अच्छा दिन है कि इसी दिन मैं अपने कंट्यूट करूँ कुछ अपने इसके लिए पढ़े रा क जिसमें उन्होंने हमें बड़े ही अपने उस्ता के साथ में डोनेशन दिया है यह बहुत अच्छा पॉजिटिव है उसमें 4785 रुपे निकला था उसमें 500 रुपे उनके पिताजी ने हेड कर दिया है तो 52 रुपे हो गए है अर इसी के साथ खबरों में फिलहार इतना ही ज जाते जाते आपके लिए